Bihar के समस्तीपुर को 500 बेड वाला मेडिकल कॉलेज अस्पताल का सौगात मिला है। सरायगंज के नरघोघी में बने श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज अस्पताल का आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा उद्घाटन किया गया। उद्घाटन कार्यक्रम में सूबे के उप मुख्यमंत्री सह प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव सहित कई मंत्री शामिल रहे। अत्याधुनिक सुविधाओं से लेस ओटी समेत कई अन्य चीजों को लेकर ये अस्पताल अपने आप में बेहद खास है। वहीं समस्तीपुर के लिए पटना से CM nitish kumar और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव एक साथ रवाना हुए थे। मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी रखी गई थी। वहीं बता दें कि 2019 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस मेडिकल कॉलेज अस्पताल की नींव रखी थी। श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज अस्पताल जिले के लिए बहुत बड़ा वरदान है। यह पूरी तरह अत्याधुनिक सुविधाओं से लेस है। वहीं 500 बेड के अस्पताल वाले इस मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस की पढ़ाई की व्यवस्था है। सभी बेड पर ऑक्सीजन सप्लाई की व्यवस्था की गई है। खास बात यह है कि ऑक्सीजन की सप्लाई अगर एक साथ सभी बेडों के लिए की भी जाए, फिर भी लगातार आठ घंटे तक ऑक्सीजन सप्लाई की जा सकती है। इसके साथ ही छात्र छात्राओं के हॉस्टल, डॉक्टरों और स्टाफ के लिए क्वार्टर की व्यवस्था की गई है। ओपीडी के साथ साथ ICU, labour room, blood bank, दो अल्ट्रासाउंड एक्सरे मशीन लगाए गए हैं। वहीं दवा stock room, blood bank, radiology और पैथोलॉजी की व्यवस्था है। वहीं आपको बता दें, आधुनिक रोटी बनाने वाली मशीन, आटा गूंदने वाली मशीन युक्त मॉड्यूलर किचन भी है। श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में अत्याधुनिक ऑपरेशन थिएटर बनाया गया है। ऑपरेशन थिएटर में ऊपर लेमिनार हेपा फिल्टर लगा है, जो बैक्टीरिया को फिल्टर करता है, जिससे मरीजों पर कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसके अलावा नॉर्मल ओटी की व्यवस्था भी की गई है। वहीं मरीज के बेड भी अत्याधुनिक हैं। बेड रिमोट सुविधा से लेस हैं। मरीज अपने सुविधा अनुसार इसका एडजस्टमेंट कर सकते हैं। श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में उद्घाटन के साथ ही कई विभाग काम करने लगेंगे। ओपीडी के साथ जनरल मेडिसिन विभाग, सर्जरी विभाग, स्त्री एवं प्रसूति रोग विभाग, नेत्र विभाग, शिशु रोग विभाग, रेडियोलॉजी तथा क्लिनिकल पैथोलॉजी विभाग। वहीं आपको बता दें, एसआरजेएमसीएच में 23 डॉक्टर, 24 मेडिकल कर्मी, 22 जीएनएम, 20 परिचारिका की नियुक्ति की गई है। विभागों के संचालन की सभी व्यवस्था कर ली गई है। वहीं मुख्यमंत्री के आगमन पर जहां कड़ी व्यवस्था देखी गई, तो वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव द्वारा यहां उद्घाटन किया गया। Bureau report, news PR live, Patna.